मेवा जी अभी सपा जिलाध्य शम्नाथ यादो में एक वीडियो वायरेंद करकर आपके उपर कुछ आरोप लगाए देखिए वो बंदिता यादो यादो समाज से जुड़ी थी यादो समाज से हम भी हैं यादो समाज का खुद नेता बनता है और उस बिटिया को हम लोग प्रयासरत हुए माननी राजा भाया के निर्देश से या दरबार में वो आई पीडित यहां हर पीडित पीडितों की मदद होती है उसके बाद तब ये लोग जाके नहीं तो उससे ये पांच साल से सारीरिक संबंद इसका भाई बना रहा था ये खुद भी हैं आडियों हैं सब वो आईरल हैं सब उसको लोग सुने देखे आज उसकी साधी हो गई हम तो बहुत बहुत बधाई देते हैं अपने समाच की बिटिया है मानी राजा भाईया के दरबार में आई थी उनके असिरवास उसको न्याय मिला नहीं वो दरदर भटक रही थी और भटक ती तो यह आरोप आप पर सीधा लगा रहे हैं इसके पीछे क्या कारण है यह आरोप निरधार है अपने बढ़ती लोग प्रियता तक मानी राजा भाईया का यह नाम ले रहे हैं हम तो राजा भाईया के थे हैं हमेशा रहें रहेंगे